सोशल मीडिया हो, इलेक्ट्रानिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हर जगह ये खबर चल रही है कि सलमान खान ने लॉरेंस बिश्णोई को धमकी दी है जी हाँ आप देखोगे हर बड़े से बड़े न्यूज चैनल ने इस न्यूज को कवर करा है और कहा है कि सल्मान खान ने लौरेंस बिशनोई को धमकी दी है यहाँ पर आप बड़े से बड़े न्यूज चैनल जो की यूटूब पर अवेलेबल है उनके धमनील देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस खबर को कितना वाइरल किया गया है जान बुझ के इस से कि वो अपनी चीजे निकाल सके लेकिन सच क्या है क्या ये खबर सच है क्या सल्मान खान ने वाकई में कोई धमकी दी है क्या सल्मान खान ने लॉरेंस बिश्णोई को कोई दमकी दी है या नहीं इस खबर से पहले मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूँ जिसको तक्थे मान कर ये न्यूज चलाई जा जा लिए बड़े तकत वर्वाब बड़े भाद वर्वाब कि इतने बाद वर्वाब कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे इस वीडियो को तथे बनाकर ये कहा जा रहा है कि ये सब्द सल्मान खान ने लौरेंस बिश्णोई के लिए यूज़ कि लिए लेकिन अगर कोविड द्वारा कोई रूल्स के पालन नहीं कर रहे थे तो सल्मान खान ने अपने ओफिशिल यूटूब चैनल पर एक वीडियो संदेश लोगों के लिए जारी किया था और जिसमें उनसे रिक्वेस्ट की थी कि आप अपने घर पे रहे सुरक्षित रहे बाहर ना निकल कोविड जादा ना फैल सके आपकी वज़े से अगर कोविड फैलता है तो क्या आप अपने परिवार वालों को कंदा दे पाओगे क्या आप इतने ताकतवर हो कि आप भार जा रहे हो कोविड फैल आ रहे हो और अपने परिवार वालों की मौत आप अपनी आँखों के सामन देख सकते हो लेकिन इस वीडियो को यहाँ गलत तरीके से पेस्ट किया गया और लोगों को ये ब्रहमीत किया गयाש की ये सब्ध सलमान खान ने लॉर्णस बिस्णोई के लिए यूस किये आप आप कहेंगे इसका थत्य क्या है कि ये वीडियो सल्मान खान ने लोरेंस बिसनोई के लिए नहीं बलकि कोविड टाइम पे बनाया था तो उसका तत्य है सल्मान खान का अपना ओफिशल यूटूब चैनल यहाँ पर आप उसी चैनल का स्क्रीन शॉट देख सकते हो जिसमें सल्मान खान का यह यूटूब चैनल है जिस पर लगबग 32 लाख फॉलोवर्स है सल्मान खान ने ये वीडियो 22 में 2020 को डाला था लेकिन फिर ये वीडियो अचानक से सर्कुलेट कैसे हुए उसके पीछे रीजन है सल्मान खान की पियार टीम जो वो है 347 मिलियन इंडियन रुपीज में बात की जाए तो लगबग 2900 करोड रुपे इतनी बड़ी नेट वर्ट के साथ सल्मान खान की बहुत सी फिल्म अभी आने वाली है उसे के साथ सल्मान खान OTT बिग बॉस और बिग बॉस को होस्ट करते है हाली में बाबा सिद्धी की जब मौत हुई थी जिसमें ये कहा गया है कि बाबा सिद्धी की मौत इसलिए हुई कि वो सल्मान खान के करीबी बताय जा रहे उसके बाद सल्मान खान से लोग दूरी ना बनाए सल्मान खान को लोग मुवी से ना निकाले सलमान क् branch के साथ लोग काम करने से ना डरे इसी चीज़ को लेकर ये न्यूस फेल आई जारी सलमान क्षाण को इस धमकी का इतना असर हुआ है कि उन्होंने 2 करोड रुपे की अपनी पुलेट פुप कार उन्होंने जर्मनी समगाई उसी के साथ साथ सलमान कान ने अपनी सिक्योरिटी बढ़ा दी है सलमान कान की अभी त्री लेयर सिक्योरिटी है उसी के साथ साथ सलमान कान वाई प्लस सिक्योरिटी में चलते है उसी के साथ सलमान कान की अपनी परसनल बॉडिगार्ड भी है उनके साथ साथ स्टेट गोर्मेंट की तरफ से जो उनको सेक्योरिटी दी गई है वो क्यारी करते हैं उसके साथ साथ एनेजी के कमांडो हैं और इवेंट में जिस भी इवेंट में वो जाते हैं वहां की सेक्योरिटी भी वहां पर होती है तो ये धमकी वाला वीडियो पूरी तरह से फेक है